दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है सुशील मोदी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल MODI इन्फोटेक। दोस्तों बहुत सारे रिटेलर जो कि Spice Money के हैं या फिर वो paynearby के हैं और उन्होंने एक्सिस अकाउंट ओपनिंग की सर्विस ले रखी है और लगातार उनके कुछ क्वेश्चन आ रहे थे, वो कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में मैं आपको जवाब दे पाऊं। साथ ही आपको अपना अकाउंट ओपन करते समय क्या ध्यान रखना है, क्या सावधानी रखना है, वो सारा कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से और आप पूरा सुनिएगा। मेरा नाम है सुशील मोदी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। हाल में ही आप सभी को पता होगा, मेरे कुछ वीडियो से आपको इसका अपडेट मिला भी होगा कि paynearby और Spice Money दोनों ने ही Axis Bank की CASA मतलब current account saving account service को लॉन्च करा हुआ है।
दोस्तों MODI इन्फोटेक।
और ये सर्विस बहुत सारे रिटेलरों के लिए तो एक वरदान जैसी हो गई, क्योंकि वो अपने क्षेत्र में अपने ग्राहकों का सेविंग और करंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कई रिटेलर भाई एक छोटी सी गलती कर रहे हैं और वो क्या कर रहे हैं, टेस्टिंग करने के लिए अपना खुद का ही सेविंग या करंट अकाउंट ओपन कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यदि आपने गलती से अपना Saving Account ओपन कर लिया तो कभी भी आप अपना करंट अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे, और यदि आपने गलती से अपना करंट अकाउंट ओपन कर लिया तो आप जो अपना टीडीएस फ्री अकाउंट होता है वो ओपन नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए आपको टेस्टिंग यदि करनी भी है, आपको करके देखना है कि अकाउंट कैसे खुलेगा, तो आप अपने मित्रों का या घर में किसी परिवार के सदस्य का ओपन करके देख लीजिए, क्योंकि नियम के मुताबिक एक बैंक में एक ग्राहक का एक ही खाता हो सकता है। इस कारण से Axis Bank ने ये कुछ प्रावधान करके रखे हैं। अब यहाँ पर आपका घाटा क्या है, यदि आपने Saving Account ओपन कर लिया है तो आप बिजनेस पर्पस से अपना करंट अकाउंट ओपन नहीं कर पाओगे, और यदि आपने करंट अकाउंट ओपन कर लिया है तो आप अपना टीडीएस फ्री वाला करंट अकाउंट ओपन नहीं कर पाओगे। और टीडीएस फ्री वाला अकाउंट आपके लिए इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब आप एईपीएस का पैसा मूव टू बैंक करते हैं, वहाँ से आप बैंक से कैश लेके आते हो, तो जब निर्धारित सीमा के बाद आपका कैश की लिमिट ख़त्म हो जाती है तो बैंक उस पर टीडीएस काटता है, और वो टीडीएस ना कटे इसके लिए आपको टीडीएस फ्री अकाउंट चाहिए होता है। तो आपको अंतर समझने की ज़रूरत है कि जो रिटेलर हैं, याद रखिएगा जो रिटेलर हैं उनके लिए टीडीएस फ्री वाला करंट अकाउंट होता है, जबकि जो दूसरे अकाउंट हैं CASA के अंतर्गत आएंगे current account plus saving account, वो ग्राहकों के लिए, मतलब जो रिटेलर के ग्राहक हैं वो उन लोगों के लिए है। तो यहाँ पर आप ये विशेष चीज़ ध्यान रखिएगा। दूसरी बात है कि जब आप लोग करंट अकाउंट या Saving Account ओपन करते हैं तो कंपनी का जो स्पष्ट है या बैंक का स्पष्ट नियम है यहाँ पर कि आधार के माध्यम से केवल Saving Account का पैसा निकलेगा, करंट अकाउंट का पैसा नहीं निकलेगा।
इसमें भी एक हमारे दर्शक हैं जिन्होंने हमको कमेंट में लिख के बताया है कि उन्होंने करंट अकाउंट का भी पैसा AEPS से निकाला है। बैंकिंग नियम और कंपनी के नियम के मुताबिक तो ये संभव नहीं है, लेकिन उन्होंने Axis Bank के मोबाइल ऐप में जाके आधार सीडिंग करी है, जिससे ये संभव हो पा रहा है। हालांकि मैं इसकी पुष्टि नहीं करता क्योंकि मैंने ये नहीं देखा, लेकिन वो दावा कर रहे हैं, उन्होंने हमको कुछ स्क्रीनशॉट भेजे थे, उसके हिसाब से लग रहा है कि उनकी बात सही है। दूसरी बात, जब आप Saving Account ओपन कर रहे हैं तो वहाँ पर आधार सीडिंग का एक ऑप्शन आएगा। आधार सीडिंग के ऑप्शन के समय यदि आप आधार सीडिंग के लिए परमिशन नहीं देते हैं, उस ऑप्शन को यस नहीं करते हैं, तो आपका अकाउंट तो ओपन हो जाएगा, लेकिन वहाँ पर वो आधार के माध्यम से विड्रॉल नहीं कर पाएगा। ऐसे कंडीशन में आपको दो काम करने पड़ सकते हैं, या तो आपको कस्टमर को ब्रांच भेज के वहाँ पर उनका आधार सीड कराना पड़ेगा, या जो Axis Bank का मोबाइल बैंकिंग ऐप है वहाँ से जाके आपको आधार सीड करना पड़ेगा, जिससे कि वो आधार के माध्यम से पैसा विड्रॉल कर सके। तो मेरे यूट्यूब चैनल पर भी लगातार कमेंट आए थे कि हमने करंट अकाउंट या Saving Account ओपन किया है और Saving Account में वो लोग आधार के माध्यम से पैसा विड्रॉल नहीं कर पा रहे, तो उसका केवल कारण ये था कि वो अकाउंट ओपनिंग के समय उन्होंने जो आधार सीडिंग का ऑप्शन था उसमें यस पर क्लिक नहीं किया था। दूसरा है कि यहाँ पर लगातार बार-बार बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि उनको बैंक की तरफ से या बैंक के कस्टमर केयर की तरफ से कॉल या एसएमएस आ रहे हैं कि आपको इन खातों में कुछ एवरेज बैलेंस रखना है या फंडिंग करना है। तो यहाँ पर बैंक और कंपनी दोनों ने स्पष्ट किया है कि ये टोटल जीरो बैलेंस अकाउंट है, मतलब आपको मंथली कोई भी बैलेंस इसमें मेंटेन नहीं करना, आपको कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। कस्टमर केयर इसको सामान्य खाता मान के आप लोगों को कॉल कर दे रहे हैं क्योंकि उनको ये शायद जानकारी में नहीं आ रहा है कि ये अकाउंट किस स्कीम के अंतर्गत खुले हुए हैं, तो आपको परेशान नहीं होना। इन केस किसी कस्टमर का कोई चार्ज लग जाएगा तो कंपनी उसको रिवर्ट कराएगी। उसके लिए उन्होंने स्पेशली बैंक से बात करके रखा हुआ है कि यदि गलती से बैंक किसी भी ग्राहक के खाते से एवरेज बैलेंस का पैसा काट लेते हैं या किसी भी प्रकार का चार्ज लगाते हैं जो कि इस स्कीम में नहीं लगना चाहिए, तो वो सारा का सारा यहाँ पर वापस हो जाएगा। दूसरी बात, बहुत सारे लोगों के बार-बार क्वेश्चन आ रहे थे कि ATM आ गया लेकिन पासबुक नहीं आई है, तो मैंने पिछले वीडियो में भी अपना बताया कि जो पासबुक है वो ग्राहक को अपनी नियरेस्ट या लिंक ब्रांच से जाके पासबुक वहाँ पर उनको लेना पड़ेगा, वहाँ से उनको पासबुक मिल जाएगी। बहुत सारे लोगों का ऑप्शन था, क्वेश्चन था कि जब हम अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो वहाँ पर उनको सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन नहीं आ रहा, तो सिग्नेचर अपलोड या तो ब्रांच के माध्यम से हो सकता है या फिर सबसे बेटर ऑप्शन है कि ऑनलाइन इनका जो मोबाइल बैंकिंग ऐप है वहाँ से भी आप इसको अपडेट कर सकते हैं।
मोबाइल बैंकिंग चालू करने के लिए आपको कस्टमर आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। तो बहुत सारे लोगों का कहना था कि जब हम मोबाइल बैंकिंग ऑन कर रहे हैं तो वहाँ पर वो कस्टमर आईडी मांग रहा है, वो कस्टमर आईडी हमको कहाँ से मिलेगी? तो कस्टमर आईडी जो आपको मिलेगी वो मिलेगी जो आपकी welcome kit आएगी या ATM आपके घर पर आ जाता है तो उसके जो welcome letter होता है वहाँ पर आपका अकाउंट डिटेल, ब्रांच नाम, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। वहीं पर ऊपर की तरफ आपको एक कस्टमर आईडी भी मिलेगी। उस कस्टमर आईडी का प्रयोग करके आप अपनी नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग को ऑन कर सकते हैं। तो इसी तरह के अगर आपके कोई और सवाल हो जो कि इस वीडियो से क्लियर ना हो पाए हों तो उनको आप ज़रूर से कमेंट के माध्यम से पूछिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूंगा। लास्ट अपडेट यहाँ पर है Spice Money के बहुत सारे रिटेलर ऐसे हैं कि जिनके में सेविंग और करंट अकाउंट का ऑप्शन अगर नहीं आ रहा है तो उनको पहले भी जानकारी दिया हुआ है कि जब तक कंपनी की तरफ से वो वाइट लिस्टेड नहीं हो जा रहे हैं, उनकी फिजिकल वीडियो के वाई सी नहीं हो जा रही है, तब तक वो नहीं हो पाएगा। तो ये कंपनी धीरे धीरे प्रक्रिया कर रही है, जल्दी आप लोगों के में भी वो ऑप्शन आ जाएगा। आपको थोड़े समय के लिए यहाँ पर वेट करना पड़ेगा।
वीडियो देखने के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। वंदे मातरम, जय हिंद।